जै मातादी मित्रो सरो मंगल मांगल ये शिवे शर्वार्शादी के शर्णे त्रम्ब के गोरी नाराएनी नमोस्तुदे साल 2024 की सभी मेश रासी वालों को एडवांस में हार्दिक शुब कामना है और मित्रो कहीं ना कहीं साल 2024 आने वाला है जिसका टोटल अगर देखा जाए तो आठ नमबर है क्या ये शनी का साल है और मेश रासी वालों के लिए कैसा रहेगा इसके बारे में चर्चा करेंगे क्या साल 2024 भी 23 की तरह ही रहने वाला है या विशेश रहने वाला है तो इस कारिकरम में हम चर्चा करेंगे साल 2023 की 10 बड़ी भविश्यवानिया मेश रासी के साथ में क्या-क्या घटीतों को इसके बारे में चर्चा करेंगे इस कारिकरम को डिटेल में देखिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल एस्टो आज को फेस्बुक यूट्यूब में सब्सक्राइब कर लिजेगा अगर ये कारिकरम अच्छा लगा तो मेश रासी के बारे में बात कर रहे हैं तो साल 2024 के बारे में बात कर रहे हैं तो मेश र के चार चरण और किर्थिका नक्षत्र का एक चरण से यह राशी बनी है देखा जाए तो सब से पहले साल 24 के अंदर मेश राशी के स्वास्ते हेल्थ के पॉंट फ्यू से आपके नेचर के पॉंट फ्यू से देखें तो उसमें अगर आम कुंडली रेखेंगे तो यह मेश राशी की कुंडली बनी हुई है यह साल की कुंडली लगन में ही गुरु विराजमान है यानि यहां पर देखा जाए तो बहुत अच्छा हंस योग ब्रस्पती द्वारा बन रहा है है यानि कि साल 24 मेश राशी के लिए बहुत ही लोकों कता ही पतंत नहीं सौतंत्र विचार धारा वाले व्यक्ति मेश राशीवाले होता है हूं marketing के किंग कहा जाता है यानि marketing की कैसी चीज को मार्केटाइज करना है इन से ज्यादा बेटर कोई नहीं जानता आ आ तर घ्राइभ को किसी के काम में आजडाना पसंद नहीं होता लेकिन कोई व्यक्ति इनसे शत्रूता ले ले, कोई इनके बीच में टांग अड़ा दे तो ये उसको छोड़ते भी नहीं है, याद रखिएगा, साल 2024 में अगर देखा जाए, तो मेजरासी का मंगल द्वारा रोचग योग बन रहा है, यानि मंगल त्रुकोंड भाव में बैठे, यानि साल 2024 में मं लगनेज और अश्टमेज दोनों के दोनों है, यानि कि पूरा साल देखा जाए, तो आप अपने शरीर को तंदरूस करने में, फिट करने में, प्रॉपर आपका साल 2024 में ध्यान रहेगा, हेल्थ में ध्यान रहेगा, मेजरासी वाले अपने हेल्थ को फिट करने के लिए, गठीला वदन करने के लिए योगा करने वाले हैं, जिम करने वाले हैं, और जैसा मैंने बताया कि ब्रस्पती अगर देखा जाए, आपके लगन में बैटा है, हंस योग का निर्मान करा रहा है, तो कही ना कहीं आपके लुक में बड़ा ड्राश्टिक चेंज आने वाला है मेज रासी वाले साल 2020 में अपने लुक में बड़ा बदलाव करके पतले और बड़े आकर्चित लगने वाले हैं चाहे महिना हैं चाहे पुरुसें लोग जमकर उनके व्यक्तितु की तारीव करने वाले अध्यात्मिक बदलाव आने वाले हैं मेज रासी वाले जनवरी से ही अपने अंदर आध्यात्मिक परिवर्तन लाने वाले यारी कहीं ना कहीं किसी मंत्र किसी पूजा पार्ट किसी बुक को फोलो करने वाले और अपने जीवन के अंदर कुछ पॉजटिव बदलाव लाने वाले लगन में गुरु है तो बुरी यहां हैं को स्वेज़ प्रेशान में स्रासी को कर सकते हैं मार्क दोजार चोवीश जून दोजार चोवीश अगर्च दोजार चोवीश और दिसम्बर दोजार चौबिस इसमें हेल्ट की समस्या पेट की समस्या दर्द की समस्या फूड इन्फेक्शन की समस्या रह सकती है अन्य था आठ महीने बहुत ही अच्छे यानि देखा जाए तो साल दोजार चौबिस के अंदर मेश रासी के अध्यात्मिक बदलाव आएगा बुरी जो सबसे सफल रासी मेश रासी होती है मेश रासी वाले खूब धन भी अरजित करते हैं खास कर देखा जाए तो इनका जो शौक होता है जो इनका इंटरस्ट होता है वो इलेक्ट्रोनिक गैजिट के अंदर होता है घूमने फिरने का इनका शौक होता है खाने पीने का इनका शौक होता है यानि काफी अगर यह धना रजीत करते हैं मेश रासी वाले तो जनरली इ और कही नहीं देखा जाए तो घूमने फिरने का इनको स्वाता नहीं देखा जाए तो इसमां काफी अच्छा पैसा ये खर्ज करते हैं साती साथ देखा जाए तो पैसाड़ मेंजराती वाले अक्सरंड म्हीं करते pistaर चाहिए या प्लॉटों के अंदर धन निवेश करते हैं और जिससे कि इनको आने वाले 5 साल 10 साल में वही प्लॉट वही जो शेयर है बहुत अच्छा रिटन करते हैं जिससे यह अमीर हो जाते हैं क्योंकि देखा जाए तो मेज रासी ऐसी रासी है जनरली जो पैसे कमाने के लिए अच्छे जगा पर पैसे इंवेश करते हैं और बड़ा लाब होता है साल 2024 में देखा जाए तो कहीं न कहीं धन का मामले में देखा जाए तो धन की स्तती साल 2024 में बहुत अच्छी है बुद्ध और शुक्र एकसाथ होने से एक्स्ट्रा इंकम के योग आपके बनते हैं यान बनाएंगे और यह जो योजना उनकी अच्छी रहेगी 37 साल 2024 जो आठ नम्मर का साल है अगर आप इसको एकल करते हैं तो इसमें में सराती वालों को खूब बड़ा धन का लाब हो रहा है या रुका हुआ बड़ा धन इनको मिलेगा खास कर देखा जाए तो मार्च 2024 से लेक साथी साथ देखा जाए साल 2024 में आपको कुछ बातों का साब्धान साबधानी भी रखनी है में श्राची को टी और वाय अक्षर से जिनके नाम की स्टार्टिंग होती है जिनके नाम टी एन वायक्षर से इन लोगों से धन समंदी अगर लेंदेन साल 2024 में कर रहे हैं तो थो थोड़ा साबधानी से साबधानी बरते कागचों पे लेंदेन करें नहीं तो आपका धन यह डुबा सकते हैं अपने मतलब के लिए आपको नुकसान दे सकते हैं साती साथ देखा जाए इस साल 2024 आठ का जो नंबर है वो धन के लिए बहुत अच्छा है विपरीत राजयोग बन रहा है साल 2024 में अगर देखा जाए तो तीसरी घटना के बारे में बात करें तो बुद्ध भई आपके अश्टमेस बैठें यानि अश्टम भाव में बुद्ध बैठें तो कहीं न कहीं भाई बहुत हो रहे हैं बहुत बहुत हो और नजर आ रहा है और देखा जाए तो भौतिक वस्तु को लेकर जो रिलेशन खराब हो गए थे जैसा मैंने का किसी जमीन या किसी चीज को लेकर जो रिष्टे खराब हो आप ती बैठा करके आप उस वाद विवाद को सौल्व करने वाले हैं। याद रखे तो कुल मिलाले देखा जाए तो अस्टमेज बुद्ध भी यहां पर पहुत अच्छा काम करने वाला जो परिवारिक वाद विवाद था वह भी बैठकर आप सौल्व करने प्रभू आप गुरु जी से काफी समय से जुड़े हुए हैं ठीक जी और आपका अनुभव कैसे राजो ये इतने साल गुजरे हैं तो आपका अपना अनुभव बदा ये पंडी जी से मैं 2014 के एंड में मिला था और तब मेरी साधी भी नहीं हुई थी और भगवान के कृपा से पंडी जी से किसी तरह मुझे मुझे मुलाकात हुई किसी में सजेस्ट किया और उसके बाद से 2015 में मेरी और मेरी मतलब वाइफ मतलब साधी भी जिनसे मैं चाहता था उनसे साधी हुई पंडी जी ने बताया था कि आपको तुरंत लड़का होगा वो भी हुआ अच्छा अनुरूप ही हुआ मुझे कभी कोई चीज में मतलब कोई कमी नहीं दिखी और नहीं मुझे ऐसा फिल हुआ कि पंडी जी ने जो बताई हो वो ना हो सारा चीज उसके अनुरूप हुआ और पिछले दो साल तीन साल से इवेन हम लोग पंडी जी को ढून रहे हैं और उपर अज फिर पंडी जी सामने हैं मिल गय हैं मुझे तो यह सब मैं भगवान की कृपा और पंडी जी का असिरवाद मानता हूं और I really want to thank he has provided lot of good things, positive words and that will help a lot in my life, in my career and I want to take these things with my own self and with my wife. Thank you so much पंडी जी and it will really help a lot. माता रानी से कहूंगा कि हमेशा इन से मिलाते रहें और इसी तरह हमें positive energy मिलते रहें जय माता दे धनी आप पांचवी घटना के बारे में बात करें तो परिवारिक जीवन में वो घटित होगी यानि चतुर्द के स्वामी चंद्रमा पंचम भाव की अश्टम दृष्टी है तो कई ना कई property खरीदने के साल 2024 में योग बनते हैं या property का आप renovation करा सकते हैं ऐसा योग बन रहा है साती साथ साल दोजाज 24 में नया महमान घर के अंदर आ सकता है यानि कोई बेवी का जनम हो सकता है या फिर कोई पुत्र वदू या कोई वदू आ सकती है यानि नया महमान या तो बच्चे के रूप में या वदू के रूप में या वर के रूप में आपके घर में साल 24 में बढ़ेगा तो परिवारी की स्तती में रुखेवे काम फैमिली मेंबर के होतेवे नजर आ रहे हैं साथी साथ देखा जाए तो आप बात कर लेते हैं मेस रासी वाले उनकी जिनकी संतान है तो शंतान भाई के बारे में बात कर लेते हैं चटी घटना है तो वैसे अगर देखा जाए तो जैर्नलि अगर मेस रासी वालों की संतान विध्या करियर पे मेज रासी वाले खूब अपनी संतान को आगे बढ़ाने में धन खर्च करते हैं उनको अच्छी जगा से चिक्षा देते हैं अच्छा धन लगाते हैं प्रयाय इनकी संतान टॉप पुजीशन पे होती है वैसे भी मेज रासी वालों की संतान चाह एक है चाह दो है वो अच पहले हम छोटी संतान के बारे में बात कर लेते हैं एक वर्ष से 18 साल की जो छोटी संतान है साल 2024 में विद्या में करियर में उनका प्रफोर्मेंस जबरदस्त रहेगा विद्या में देखा जाए तो उनके टॉप संतान को मिल सकता है और बहुत सारी प्रतियोगिता में आपकी संतान जीतने वाली ऐसा योग नजर आ रहा है यानि संतान का कहीना कहीं देखा जाए साल 2024 बहुत अच्छा है टॉप प्रफोर्मेंस वाला रहेगा और संतान का जो ध्यान है वो कला संगीत नितिय या तेराकी की और साल 2024 के अंदर जाने वाला है यानि कुल मिलाके अगर आपकी संतान एक से 18 वर्ष की तो बहुत अच्छा प्रफोर्मेंस है और अगर बड़ी संतान है यानि 18 से बड़ी संतान है तो साल 2024 में सरकारी परिक्षा के अंदर बेस्ट रिजल आपकी संतान को प्राप्त होगा संतान की विद्या करियर के लिए साल 2024 बहुत अच्छा है उसमें अच् संतानों में सराथी के साल 2024 दोनों के लिए अच्छा है अब साथवी गटना के बारे में बात करें तो वह होगी नौकरी भाव में वैसे देखा जाए तो में सराथी वाले देखा जाए तो अपनी मैनस से चोटे पद से बड़े पद पर पहुंच जाते हैं क्योंकि नौकरी सबकां में पहुंच जाते हैं अपने काम में मास्थर होते हैं सब क्या करियर में हाथ बटाने वाले होते हैं सबके दुख दरद दूर करने वाले होते हैं बास हो चाहे में सराथी का जनर्ली स्भाव tara w नोकरी में डबल इफेक्ट वाला होगा हर घटना दो बार होने के योग नजर आ रहे हैं यानि कि दो बार आपको नया प्रोजेक्ट मिल सकता है पहले साल के शुरुवात में आपको कोई प्रोजक्ट दिया जाएगा फिर मध्य में दूसरा प्रोजक्ट दिया जाएगा इसी प्रकार से दो जोब के आपको ओफर प्राप्त होंगे इसी प्रकार से डवल आपकी पद वृद्धी या धन वृद्धी होगे साल के शुरुवाती महिने में भी धन वृद्धी पद साथी साथ विपरीत राजियों के कारण अचानक साल 2024 में आपको मैनेजमेंट के द्वारा बड़ा पद दिया जा सकता है कोई बड़ी जिम्मेवारी साल 2024 में दी जा सकती है फरवरी से लेका और अक्टूबर के बीच में ये योग बनता है साथी साथ देखा जाए तो एक्ष तो कुल मिलाके जितने भी में इस रासी वाले नौकरी करते हैं उनके लिए साल 2024 यूटन वाला बड़िया साल रहने वाला है मैं इनसे 2011 में मिला था माई के महने में ठीक है और जब से मैं इनसे मिला था तो उस जन्म पत्री के आधार पर मेरे पर रहू की बहुत ज्यादा दिशा खराब थी तो उन्होंने मेरे को मेरे को गोमेद की सला दीती और मेरे को अंगोठी गहन कर वाइपनाई दी जब से व्यपार में घर में बच्चों में सबसे अच्छा बढ़िया मेरा तालमेली चल रहा है और अब तक अच्छा चलता है और मैं फिर वापसी पंडी जिल मिलने के लिए आया हूं कि उनके आचित्वास से मेरा काम हम बढ़ेच चल रहा है अच्छा बात कर लेते हैं तो अच्छा और बुरा दोनों तराका रहता है में तराती के जो पुरूष होते हैं उनका दामपत्य जीवन नॉर्मल रहता है ठीक ठाक रहता है मेज राशी वाली जितनी भी इस्त्रियां है उनका दामपत्य जीवन संगर्स में रहता है या तो पती से देखा जाए तो कहीना कहीं दामपत्य सुक में कमी रहती है पती विदेश में रहता है पत्नी यहां रह लेकिन साल 24 में देखा जाए तो यह वर्स बहुत अच्छा नहीं है में इस वर्स पार्टनर से आपके जादा वाद विवाद रह सकते हैं चाहे लब कपल हो चाहे पती-पत्नियों पार्टनर से कहीं ना कहीं किसी टॉपिक को लेकर माता-पिता को लेकर या फैमली मेंबर को लेकर जनवरी से वाद विवाद दिखाई देंगे या फिर partner को health के issue जनवरी से शुरू होंगे साल 2024 में देखा जाए जीवन में किसी और की entry भी हो सकती है यानि कि आपके relation में दरार पढ़ सकती है खासकर देखा जाए February से October तक ये योग बनता है यानि मेज रासी वाले जातकों जातिकाओं के जीवन में किसी और से उनका attraction हो सकता है किसी और से लगाव हो सकता है किसी से मितरता हो सकती है जिस से परिवार के अंदर परिवार वालो या पती-पतनी या प्रेमी-प्रेमी गाओं के बीच में दरार पढ़ सकती है उस व्यक्ति से तो थोड़ा सूज-बूज से आपको काम करने की जरूरत है याद रखिएगा कुल मिलाकर देखा जाए तो साल 2024 रिलेशन के लिए बहुत अच्छा साल नहीं है नए सम्मंद आपके बन सकते हैं मन पसंद जो व्यक्ति है जिस टाइप का आपको व्यक्ति चाहिए वो आपको प्राप्त होगा यानि साल 2024 में प्राप्त होगा अब आपके ओपर एक डाउट रहेगा पूरे साल कि मुझे पुछला रिलेशन कंटिन्यू करना चाहिए नए रिलेशन की और आगे बढ़ जाना चाहिए यह डिपेंड ऑन यू तो आपको इसके लिए अपनी कुंडली भई दिखानी पड़ेगी तब जा यानि सरकारी नौकरी में अगर आप अपला ही करते हैं मैंनत करते तो आपको अच्छी सबलता मिलेगी प्रतियोगता परिक्षा में भी आपको अच्छा अंक प्राप्त होगा साती साथ विदेश यात्रा की भी आपके योग बनते हैं यानि कुल मिलाके साल नहीं करनी है मैंने यह सब्जेक्ट गलत ले लिया है तो बड़ा फील्ड में परिवर्तन भी आपका साल दोजार चौबिस में होगा आठ नंबर का साल है इसमें आप अपनी फील्ड भी चेंज कर सकते हैं ऐसा योग नजर आ रहा है आप बात कर लेते हैं दस्वी और अंतीम मेश-राथी वाले जो लोग होता है व्यैपार के में बड़े लखी साबित होते हैं मार्केटिंग स्टेटर्जी में महहरत होते हैं तो कहीना कहीं अपना काम यह वैसे भी चला लेते हैं अपने काम या बुद्धी से या किसी सूजबू से समझदारी से बड़े कॉंट्रैक्ट ये अपने काम में ले लेते हैं यानि कहीं मेज राथी वाले जाता क्योंकि सोतंत्र विचार धारा वाले होते हैं अपना काम करते हैं और उसमें सफल हो जाते हैं रिस्क लेने की प्रवर्ती इनको बड़ा बना देती है याद रखिएगा तो कुल मिलाके वैसे तो जनरली मेज राशी वाले चाहिए अपनी दुकान चला है या शुरूम चला है वो अपना काम कैसे नहीं कैसे बाइट्रिक बाइवोग के अच्छा कर ही लेंगे साल दोजार चौबिस में देखा जाए तो संपूर्ण वर्ष शनी द्वारा शश्योग बन रहा है यानि की देखा जाए साल दोजार चौबिस में कोई नया प्रोडेक्ट आप लॉंच कर सकते हैं या नए प्रोडेक्ट में आपका फोकस रहेगा नए काम में आपका इन्वेश्मेंट रहेगा और उसको चलाने में आपका बर्षक प्रियाद रहने वाला है साल दोजार चौबिस में देखा जाए व्यापार में आपको सर्वस्रेश्ट मिलने वाला है यानि व्यापार में आप जो भी मैनत करेंगे उसमें आपको बड़ी डीले मिलेंगी अच्छा सेल्स रहे प compete करेंगे काम को बढ़ाने लिए विढयारपन भी करने मार्केटेंग अपनाने वाले हौने मार्केटिंग में भी मोटा धन इव्याण करने वाले उ необ sum लब में आपको जूंँन से और दिसंबर 2030 तक आप ने जो धन में लन्च किया है या मार्केटिंग में जो धन लगाया है उसका रिटन आपको जून दो हुजाए चौबिस से लेकर और दिसम्मर दो हुजाए चौबिस तक प्राप्त होगा तो कुल मिलाके व्यपारियों के लिए भी मेहनत वाला बड़े मोटे रिस्क वाला साल दोजार चौबिस रहने वाला है तो यह था मित्रो साल दोजार चौबिस में मेज वारासी की संपूर्ण दस भविश्य वणिया कारेकरम अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर फेस्बुक में देख रहे हैं तो शेयर जरू करें पोस्ट को जैमातादी हैपी न्यूजर मेरा नम सुकनीट को है मैं करनेड़ रहन वाली है ते मैं अनू बहुत प्यार कर दिया और मेरे घरवाले मान गये हैं और इनके घरवाले नहीं माने हैं बस एक बर चैनल देखा था पंडित प्रकाश जोसी जी का उनकी शरन में गये उनसे सारी अप्ति प्रशानियां बताई और उन्होंने हमें जो जो बताया हमने वह किया आज उनकी करपा से इनकी साथ मेरे शादी हो गई है और खुशी जीवन ब्यतीत कर रहे हैं जैहों प्रकाश जी कर दो कि जीद कि आज कि कर दो कर का दो कि खुशी जीवन भीदी कर दो के वे ते जीवन हमें हो।